C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर सैंतालीस, सबक आठ, सर्दी की दोपहर।
अम्मी, भूख लगी है, जल्दी खाना दीजिए।
स्कूल की छुट्टी के बाद घर पहुँचते ही आमिना ने कहा,
आ गई मेरी शहजादी।
अम्मी ने फूल सी आमिना को प्यार किया।
बस, अभी लाती हूँ। तुम्हारा भाई जावेद कहाँ है?
अम्मी ने पूछा,
वो आते ही छत पर चले गए।
आमिना ने कहा, अम्मी बोली
तुम भी छत पर चली जाओ। आज ठंड बहुत है, धूप लगा लो। तुम्हारे दादाजी भी वहीं हैं।
अच्छा कहकर आमिना सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर गई।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ।
आमिना हर सीढ़ी पर कदम रखती और गिनती जाती। इस सफ़े पर एक तस्वीर है, जिसमें दादाजी छत पर बैठकर अखबार पढ़ रहे हैं। एक छोटी बच्ची उनके सामने हाथ जोड़कर खड़ी है। एक छोटा बच्चा झूला झूल रहा है और माँ गर्मा-गर्म खाना लिए आ रही हैं। सफ़ा नंबर अड़तालीस। छत पर दादाजी अखबार पढ़ रहे थे। उनके सामने थाल में फल रखे थे। जावेद झूला झूल रहा था। आमिना दादाजी को सलाम करके भागती हुई झूले की तरफ़ गई। दादाजी ने पास रखी बोतल का ढक्कन खोलकर पानी पीकर कहा, आ गई मेरी बच्ची। इतने में अम्मी छत पर ही खाना लेकर आ गईं। जावेद बोला,
बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है।
अम्मा बोली,
आज आलू गोभी की सब्ज़ी बनाई है।
इतने में सड़क से कोई ढोल बजाता हुआ गुजरा। ढम ढम ढम। आमिना दौड़ती हुई ढोल बजाने वाले को देखने गई। खुद भी ढोल की थाप पर झूम उठी। फिर सबने मिलकर खाना खाया और ठंड में धूप के मज़े लिए। इस सफ़े पर एक तस्वीर है, जिसमें गली में एक आदमी ढोल बजा रहा है, कुछ बच्चे नाच रहे हैं, बगल में एक कुत्ता खड़ा है, एक बच्ची ऊपर से उन्हें देख रही है। सफ़ा नंबर उनचास। असातिज़ा के लिए हिदायात।
इस सबक की मदद से बच्चों को हिकारी आवाज़ें सिखाई जाएँ।
बच्चों से मालूम कीजिए कि इस सबक में ऐसे कौन से अल्फाज हैं जिनमें भ की आवाज़ पाई जाती है।
बच्चे कहेंगे, भूख, भाई, अभी, भागती और गोभी।
ये अल्फाज तख्ता सियाह पर लिखकर बच्चों को बताएँ कि इनमें आने वाले हर्फ भ दो हुरूफ बे और दो चश्मी हे से मिलकर बना है। तख्ता सियाह पर उसे लिखकर दिखाएँ। बे जोड़ दो चश्मी हे बराबर भ।
इसी तरह फ, थ, ठ, झ, छ, ध, ढ, ढ़, ख और घ के लिए भी ऊपर दिए हुए तरीके को दोहराइए। बच्चों को बताइए कि ये हुरूफ हकारी हुरूफ कहलाते हैं। ये तमाम हर्फ दो हुरूफ से मिलकर बने ज़रूर हैं, लेकिन उनकी आवाज़ एक ही है और मिलने के बाद अब ये दो नहीं, एक ही हर्फ है। मश्क एक। दिए गए हुरूफ में दो चश्मी हे मिलाकर हिकारी हुरूफ बनवाइए। बे, दो चश्मी हे, बराबर खाली जगह। पे, दो चश्मी हे, बराबर खाली जगह। ते, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। टे, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। जीम, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। चे, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर पचास।
दाल, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। डाल, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। ड़े, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। काफ, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह। गाफ, दो चश्मी है, बराबर खाली जगह।
दो, हुरूफ जोड़कर लफ्ज़ बनवाइए। भ, अलिफ बराबर खाली जगह। फ, अलिफ बराबर खाली जगह। थ, अलिफ बराबर खाली जगह। ठ, अलिफ बराबर खाली जगह। झ, अलिफ बराबर खाली जगह। छ, अलिफ बराबर खाली जगह। ध, अलिफ बराबर खाली जगह।
ढ अलिफ बराबर खाली जगह। ढ़ अलिफ बराबर खाली जगह। ख अलिफ बराबर खाली जगह। घ अलिफ बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर इक्यावन। तीन। मिसाल के मुताबिक हुरूफ मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। मिसाल, भ, अलिफ, लाम, वाव, बराबर, भालू। भ, वाव, लाम, बराबर, खाली जगह। फ, वाव, लाम, बराबर, खाली जगह। ठ, वाव, काफ, रे, बराबर, खाली जगह। झ, वाव, लाम, अलिफ, बराबर, खाली जगह। छ, ड़े, ये, बराबर, खाली जगह। ध, वाव, पे, बराबर, खाली जगह। ढ, वाव, लाम, बराबर, खाली जगह। पे, ढ़, नून, अलिफ, बराबर, खाली जगह। ख, ये, रे, अलिफ, बराबर, खाली जगह। घ, ड़े, ये, बराबर, खाली जगह।
सफ़ा नंबर बावन। चार। नीचे दी गई तस्वीरों को पहचान कर उनका पहला हर्फ लिखवाइए। झूला, खाली जगह। छतरी, खाली जगह। ढोलक, खाली जगह। फूल, खाली जगह। पाँच। नीचे दिए हुए हकारी हुरूफ को लिखवाइए। भ, खाली जगह। झ, खाली जगह। ढ, खाली जगह। ड़, खाली जगह। घ, खाली जगह।
सफ़ा नंबर तिरपन। छ। नीचे दिए गए अल्फाज को खाली जगहों में भरवाइए। फूल, छत, थाल, ढोल, अच्छी। एक। इतने में अम्मी खाली जगह पर ही खाना लेकर आ गईं। दो। अम्मी ने खाली जगह सी आमिना को प्यार किया। तीन। बड़ी खाली जगह खुशबू आ रही है।
चार, उनके सामने खाली जगह में फल रखे थे। पाँच, खुद भी खाली जगह की थाप पर झूम उठी। सात, छतरी की तस्वीर बनवाइए और रंग भरवाइए। नीचे खाली जगह है जहाँ पर छतरी बनानी है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.